दोस्तिया सामसंग लेके आगे अपना Galaxy M series का और एक ने brand new smartphone जो कहें सामसंग Galaxy M30 जिसके लिए आप कर रहेते बहुती बेस सब्री से इंतजा तो finally आज सामसंग ने launch कर दिया अपना Galaxy M30 को इंडिया के अंदर तो friends यार आये देखते हैं कैसा है ये phone क्या है इसका specification क्या है इसमें खास features क्या है इसकी price तो please वीडियो को इसके मत कीजिए और शुरू से लेकर लास तक जरूर दिखिएगा Hello friends मैं हूँ आपका दोस्त आरीफ तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह अपलोगों से रिक्ष्ट करूँगा अगर आपने अभी तक आपके अपनी चैनल बिंग आसके को सब्सक्राइब नहीं किया तो please यार दिल से रिक्ष्ट चैनल को सब्सक्राइब कर कर लीजिए और साथ में जो छोटा वाला नोटिफिकेशन बिल है उसको भी लाजमी से अउंड कर लीजिए गा ताकि आपको आने वाला लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है तो फ्रेंस है सबस गैलक्सी M10 या फिर M20 देखने को मिला था इसके अंदर आपको वही आपको पोली कार्बोनेट बोडी डिजान देखने को मिल जाती है साथ में दो तिन कलर बेरियन भी देखने को मिल जाती है जो आपको गैलक्सी M30 के अंदर तो सबसे पहले हम बात करेंगे डिस्पले से तो दोस्ते एर Galaxy M30 के अंदर आपको देखने को मिल जाती है 6.4 इंचिस का Full HD पलस रेजुलेशन पलस Super AMOLED स्क्रीन 19.9 स्पेक रेशियो के साथ एक U-Shape Nodge डिस्पेले जो के आपको Full View डिस्पेले देखने को मिल जाती है Almost Bezerless देखने को मिल जाता है तो बात करें फोन की श्ट्रेस को लेको तो फ्रेंस से इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाती है दो बेरियन जो आथा 4GB, 32GB और 6GB के साथ 64GB बेरियन आपको देखने को मिल जाती है तो बात करें फोन की चैमरस को लेको तो दोस्ते है इस फोन के अंदर आपको देखने को मिल जाती है laat त्रिपल रेयर orig मिल जाती है 13 प्लास 5 प्लास 5 मेगा पिक्सिल की ट्रिपल रियर क्मरा का सेंसर जो 13 मेगा पिक्सिल का प्राइमेरी संसर है इसका aperture f1.9 है और जो secondary camera 5 megapixel वाला है इसको यूज किया गए ultra white lens के लिए जिसके अंदर आपको देखने को मिल जाते है f2.2 का aperture और साथ में आपको मिलता है 5 megapixel का depth sensing वाला sensor जो आता है f2.2 aperture के साथ और साथ में आपको मिलता है 16 megapixel के selfie camera f2.0 aperture के साथ तो दोस्ते हैं बात करें फोन की battery को लेगा तो दोस्ते हैं इस phone के अंदर आपको देखने को मिल जाते है 5000 विश की बड़ी battery जो support करते है fast charging को 15 watt का fast charging का support आपको देखने को मिल जाएगी और साथ में आपको battery optimization software का layering भी देखने को मिल जाएगी galaxy m 30 के अंदर तो फ्रेंड्स यार बात करते हैं फोन की processor को लेका तो दोस्ते हैं इस phone के अंदर आपको देखने को मिल जाती है xynos 7904 वाला chipset जो कि एक octa code CPU है और इसका जो मतलब की processing power है वो लगबग ठीक ठागी है तो दोस्ते यार यह है पुरा complete specifications of features galaxy m 30 की तो बात करें phone की कुछ interesting features को लेका तो फ्रेंड्स यार सबसे पहले तो आप लोगों को back mount पे fingerprint scanner देखने को मिल जाती है साथ में आपको देखने को मिल जाती है wide one L1 का support जिसके जरी आप अपने netflix या Amazon Prime videos बगरा HD में enjoy कर सकते हो साथ में आपको तरह तरह का features देखने को मिल जाती है जैसे कि पास 1000 एमिश की बड़ी बैटरी 3.5 mm audio jack साथ में आपको मिल तरह तरह का basic sensors बगरा इस phone के अंदर आपको देखने को मिल जाती है फ्रेंज यार बात करते हैं phone की price को लेका तो दोस्ते यार मैं आप लोगों को बता दूँ यह जो वीडियो में आभी shoot कर रहा हूं तब तक phone का price reveal नहीं हुआ है में तो दोस्तेर बास फिलाल के वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे अमीद है यह वीडियो आपको जरूर पसना आया होगा वीडियो अच्छा लागे तो प्लिस या लाइक किये बगर मत जाईएगा और अगर कोई भी सवाल या सुझा हो तो प्लिस या नीचे कॉमेंट कर लिएगा और अगर अपने अभी तेक आपके अपनी चैनल बिंग ऐसे को सब्सक्राइब नहींगे तो प्लिस या सब्सक्राइब भी कट दिजिए क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही टेग नौली से रिलेटेड वीडियो लेके आ